पास। और मार्केट में अगर कोई दोस्त है आपका तो है स्टॉप लॉस। वो चीजें तो करना ही है, एक स्टॉप लॉस आपको देना है। सेकंड, जो जितना आपका स्क्रीनिंग टाइम कम रहेगा उतना आप ज्यादा पैसा कमा सकते हैं। न्यू होते हैं मार्केट में तो ये ज्यादातर टाइम पे यही होता है कि हमें प्रॉफिट मिलता है और धीरे धीरे हम लॉसेस को सामना करते हैं। दो क्वेश्चन आता है एग्जैक्टली कि क्यों पहले जब हम स्टार्ट करते हैं तब हमें प्रॉफिट मिलता है। मान लीजिए कि फर्स्ट मंथ में आपको प्रॉफिट दे रहा था और थर्ड मंथ जाते जाते आप लॉस में कन्वर्ट हो गए हैं, तो एक क्यों होता है। शुरू में हम बहुत न्यूट्रल होते हैं, नीचे ही जाएगा या फिर ऊपर ही जाएगा, ऐसे कोई डायरेक्शन पे नहीं रहे। लेकिन जैसे जैसे मार्केट में हम थोड़ा बहुत चीजें समझते हैं तब हम अपना बायस के वजह से हम एक डायरेक्शन पकड़ लेते हैं, डायरेक्शन पे बहुत बायस हो जाते हैं, राइट। दो चीजें हमें नहीं करना है, एक पहले तो कोई बायस नहीं रखना है कि मार्केट इसी डायरेक्शन पे जाएगा। सेकंड, स्टॉप लॉस अगर नहीं दे रहे हो तो ट्रेड मत करो। यूट्यूब में बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएगा जहां पर लोग बोलेंगे कि नो स्टॉप लॉस रिक्वायर्ड। अगर आप रोबोट हो सकते हैं जिसमें आप इमोशनली कनेक्टेड नहीं है तो ऐसे हो सकता है, प्रॉपरली स्टॉप लॉस ही बचा सकते हैं। ट्रेड करते हैं एज अ ट्रेडर, क्या इंपॉर्टेंट है, स्ट्रेटेजी जितना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है psychology. अगर आप psychology को अगर हम सही से गाइड कर पाते हैं तो ही एग्जैक्टली हम यहाँ से एक सक्सेसफुल ट्रेडर का जर्नी तय कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं।
वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना।